नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल, आप सबका राहुल टेक राउंड में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों तीन हज़ार छः सौ अठहत्तर पदों पर जो राजस्थान हाई कोर्ट डी ग्रुप की जो भर्ती निकली है, उसमें जो आपका सिलेबस है, मैं आपको पूरा इस चैनल पर पूरा कवर कराऊंगा। डेली आपके जो प्रैक्टिस सेट मैं लेके आऊँगा, उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाऊंगा जो आपके कंपटीशन एग्जाम में आए हुए होंगे, और उनको अगर आप देख लेंगे प्रैक्टिस सेट में जितने भी कराऊंगा वो आप रेगुलरली देखते जाएंगे तो आपका जो राजस्थान हाई कोर्ट ग्रुप डी भर्ती है वो क्लियर करने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। आज हम सबसे पहले बात करेंगे राजस्थान की कला संस्कृति में राजस्थान की भाषा और बोलियों से संबंधित महत्वपूर्ण बीस प्रश्नों के बारे में, और साथ ही मैं आपको डेली नए नए प्रैक्टिस सेट लेते रहूँगा राजस्थान हाई कोर्ट ग्रुप डी भर्ती संबंधित। आप देखते रहिए और क्लियर कीजिए राजस्थान हाई कोर्ट ग्रुप डी भर्ती को। चलिए आज के इस टॉपिक को शुरू करते हैं और मैं आपको बीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके कंपटीशन एग्जाम में आए हुए हैं, इनको अगर आपने सही ढंग से देख लिया, जितने भी प्रैक्टिस सेट है, तो आपके ग्रुप डी में कोई नहीं रोक सकता है, क्योंकि इन्हीं का जो लेवल रहेगा आपके ग्रुप डी भर्ती का वो इतना हाई नहीं जाएगा, और जो भी प्रश्न आपके जो पिछले एग्जाम में आए हुए हैं वही आप वापस देख लेंगे तो आपका क्लियर हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान की किस बोली पर मराठी भाषा का प्रभाव है? तो इसमें आपको बताना है कि राजस्थान की किस बोली पर मराठी भाषा का प्रभाव है। आपके सामने ऑप्शन है बागड़ी, मालवी, ढूंढाड़ी, राठी। बताइए दोस्तों इनमें से कौन सा ऑप्शन आपका राइट होगा? तो इसमें से आपका जो राइट आंसर है वो है आपका बी, मालवी, आपके जो जिस पे आपके मराठी भाषा का प्रभाव है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, निम्न में से कौन सी ढूंढाड़ी की उपबोली नहीं है? आपको जो नीचे जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से आपके जो ढूंढाड़ी की उपबोली नहीं है वो आपको बतानी है। सबसे पहला ऑप्शन है आपके पास सामने तोरावाटी, उसके बाद में राजावाटी, नागरचोल या राठी। इनमें से कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा बताइए दोस्तों। तो इसमें से आपका जो राइट आंसर है वो आपका डी है, राठी। राठी आपके जो ढूंढाड़ी की उपबोली नहीं है, जो भी इनमें से आपके दी गई है उनमें से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। डूंगरपुर बांसवाड़ा क्षेत्र में कौन सी भाषा बोली जाती है? बताइए दोस्तों, डूंगरपुर बांसवाड़ा क्षेत्र में कौन सी भाषा बोली जाती है? बागड़ी बोली जाती है, वागड़ी, मेवाती या मालवी? इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो इसमें से आपका सही ऑप्शन होगा वागड़ी। इसमें ध्यान रखना दोस्तों, बागड़ी और वागड़ी में ओनली फॉर व का अंतर है, तो इसमें सही ऑप्शन होगा आपका वागड़ी, बागड़ी नहीं होगा, इसमें आपका सही ऑप्शन होगा वागड़ी। इसमें आप कंफ्यूज ना हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। राजस्थानी भाषा का पहला माने जाने वाला नाटक किसने लिखा? यानी कि राजस्थानी भाषा का जो सबसे पहले माने जाने वाला नाटक है वो किसने लिखा? आपके सामने ऑप्शन है लालदास, शिवचंद्र भरतिया, चरणदास या सूरदास। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो इसमें से आपका बी ऑप्शन सही है, शिवचंद्र भरतिया आपका बी ऑप्शन सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दक्षिणी पूर्वी राजस्थान की कौन सी बोली है? यानी कि दक्षिणी पूर्वी राजस्थान की कौन सी बोली आपके निम्न में से बतानी है आपको। तो इसमें से आपके राइट आंसर कौन सा होगा बताइए। सबसे पहला है हाड़ौती, मारवाड़ी, मालवी, ढूंढाड़ी। इसमें से सही ऑप्शन कौन सा है? तो इसमें से आपका मालवी जो सी ऑप्शन है वो बिल्कुल सही ऑप्शन है। तो दोस्तों अगर आप ये जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ इनको आप वापस एक बार देख लेंगे, ढाई ढंग सही ढंग से आप इनको देखते हैं तो आपके जो राजस्थान की कला संस्कृति के पूरे टॉपिक क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि मैं आपको पूरे के पूरे जो राजस्थान की कला संस्कृति के जो आपके राजस्थान हाई कोर्ट ग्रुप डी में जो टॉपिक दिए हुए हैं सभी के मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आऊँगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सोरठा छंद और माठ रांग किस बोली की शिल्पगत है वो बोली है? इनमें से आपको बताना है। तो आपका ऑप्शन है मेवाती, मारवाड़ी, मालवी, ढूंढाड़ी। इसमें से सही ऑप्शन कौन सा होगा दोस्तों बताइए। तो इसमें से आपका सही ऑप्शन होगा बी मारवाड़ी। जो दोस्त ये क्वेश्चन देख के वीडियो को पॉज करके कमेंट बॉक्स में जो अपना आंसर है क्वेश्चन लगा के आंसर बताएं, फिर आप देखें कि आपका सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगला क्वेश्चन है, किसने राजरूपक की भूमिका में डिंगल को राजस्थानी भाषा कहा है? तो इसमें से आपको बताना है कि राजरूपक की भूमिका में किसने डिंगल को राजस्थानी भाषा कहा है। आपके सामने ऑप्शन है शिवचंद्र भरतिया, लालदास, पंडित रामकर्ण आसोपा और चरणदास। इसमें से बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसमें से आपका सी ऑप्शन पंडित रामकर्ण और आसोपा आपका सही ऑप्शन होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तोरावाटी है, तोरावाटी क्या है आपको बतानी है। ये ढूंढाड़ी बोली है या मेवाती बोली है, मारवाड़ी बोली है या हाड़ौती, बताइए दोस्तों। तो ये जो तोरावटी है आपके ढूंढाड़ी बोली है, तोरावटी आपके ढूंढाड़ी बोली है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस जिले में गोड़वाड़ी बोली बोली जाती है? गोड़वाड़ी बोली किस जिले में बोली जाती है? तो आपके इसमें से जो ऑप्शन दे रखे हैं मैंने जोधपुर, जालोर, डूंगरपुर और कोटा, इसमें से आपका सही आंसर होगा जालोर बी। और इसके साथ में मैं आपको व्याख्या मैंने ली है, बताई है कि सिरोही, जालोर तथा पाली जिले के पश्चिमी भाग को गोड़वाड़ तथा यहाँ की बोली को गोड़वाड़ी कहा जाता है। जो आपके सिरोही, जालोर व पाली का जिले के पश्चिमी भाग है उसको गोड़वाड़ कहा जाता है और यहाँ की बोली को गोड़वाड़ी कहा जाता है। यहाँ की अगर आपके ऑप्शन में सिरोही, जालोर या पाली इन तीनों में से कोई भी आए तो इनमें तीनों में से आपको सही करना होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। खेराड़ी बोली किस क्षेत्र में प्रचलित है? खेराड़ी बोली आपकी किस क्षेत्र में प्रचलित है बताइए दोस्तों। जोधपुर पाली में है क्या, टोंक भीलवाड़ा, अलवर भरतपुर, डूंगर उदयपुर। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा?
तो इसमें से आपका सही ऑप्शन होगा टोंक भीलवाड़ा की आपके खैराड़ी बोली प्रचलित है, टोंक भीलवाड़ा में आपके। आगे बढ़ते हैं, 1961 में कुल कितनी राजस्थान की बोलियां थी? बताइए दोस्तों कि राजस्थान में 1961 में कितनी राजस्थानी बोलियां थी? आपके सामने ऑप्शन है इकहत्तर बोलियां, बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर बोलियां। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो आपके इसमें से सही ऑप्शन होगा बहत्तर बोलियां। बी ऑप्शन आपका सही नहीं होगा, सॉरी, इसमें से आपके तिहत्तर बोलियां सही ऑप्शन होगा। तो इसमें आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। संत दादू ने अपने साहित्य रचना किस भाषा में लिखी है? जो संत दादू है उसने, उन्होंने अपनी जो साहित्य रचनाएं हैं किस भाषा में लिखी आपको बतानी है। मेवाती, ढूंढाड़ी, मालवी या राठी, इनमें से कौन सी भाषा में लिखी है? तो संत दादू ने ढूंढाड़ी भाषा में लिखी, आपका बी ऑप्शन सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से मारवाड़ी बोली का साहित्य रूप कौन सा है? तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा मारवाड़ी बोली का साहित्य रूप है। आपके सामने ऑप्शन है अपभ्रंश, डिंगल, हिंदी, मेवाड़ी। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा बताइए। तो इसमें से आपका बी ऑप्शन जो डिंगल है वो आपका सही होगा। ये आपका मारवाड़ी बोली का साहित्य रूप है। दोस्तों जो भी मैं आपको क्वेश्चन करवा रहा हूँ ये आपके कंपटीशन एग्जाम में आए हुए हैं और बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप इनको सही ढंग से देख लेते हैं तो आपके कोई भी एग्जाम हो तो जो बोलियों से संबंधित हो तो वो आपका टॉपिक क्लियर हो जाएगा। यही प्रश्न है जो आपके सभी कंपटीशन एग्जाम में घूम के फिर के वापस आते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। विजय विजयदान देथा किस भाषा के लेखक हैं? विजयदान देथा किस भाषा के लेखक हैं बताइए। आपके सामने ऑप्शन है हिंदी के, संस्कृत के, गुजराती के या राजस्थानी के। तो आपके विजयदान देथा है जो आपके राजस्थानी भाषा के लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से किस जिले में मेवाड़ी सामान्यतः नहीं बोली जाती? आपको जो ऑप्शन दे रखे हैं इनमें से कौन से जिले में मेवाड़ी है वो सामान्य तौर पर नहीं बोली जाती है? तो आपका ऑप्शन है उदयपुर, पाली, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़। इनमें से आपका सही ऑप्शन है पाली। पाली में आपकी मेवाड़ी भाषा सामान्य तौर पर नहीं बोली जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मारवाड़ी भाषा का भी शुद्ध रूप का दृष्टिगत होता है, यानी कि जो मारवाड़ी भाषा है उसको भी बिल्कुल शुद्ध रूप से कौन से क्षेत्र में बोला जाता है? तो आपके, आपके सामने ऑप्शन है उदयपुर या सीमावर्ती क्षेत्र, बीकानेर और उसके सीमावर्ती क्षेत्र, जोधपुर और उसके सीमावर्ती क्षेत्र, सिरोही और उसके सीमावर्ती क्षेत्र। तो इसमें आपका सही ऑप्शन है जोधपुर में आपके जोधपुर और उसके सीमावर्ती क्षेत्रों में मारवाड़ी का शुद्ध रूप में दृष्टिगत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पूर्वी राजस्थान के मध्य पूर्व भाग में भाग की प्रधान बोली कौन सी है? पूर्वी राजस्थान के मध्य पूर्व भाग की प्रधान बोली कौन सी है? आपके सामने ऑप्शन है रागड़ी, ढूंढाड़ी, मेवाती या बागड़ी। इनमें से सही ऑप्शन कौन सा होगा? तो इसमें से आपका राइट आंसर है बी ढूंढाड़ी आपकी पूर्वी राजस्थान के मध्य पूर्व भाग की प्रधान बोली है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नाक रे चूनो लगाने से तात्पर्य क्या है? नाक रे चूनो लगाने से तात्पर्य क्या है बताइए। तो आपके सामने ऑप्शन है उचित बात कहना, किसी की इज्जत के बट्टा लगाना, परोसी हुई थाली में कुछ भी नहीं रखना या निर्जल। इसमें से आपका सही ऑप्शन है दोस्तों किसी की इज्जत के बट्टा लगाना, नाक रे चूनो लगाने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पगतिया उतारने से तात्पर्य है, आपकी जो ये कहावत कही गई है पगतिया उतारने से तात्पर्य क्या है? तो स्थान स्थान पर चालाकी करना, आश्वासन देते रहना, परिश्रम करना या बहुविचार कर कार्य करना। आपके सामने ये चार ऑप्शन है, इसमें से सही ऑप्शन है आपका आश्वासन देते रहना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रतापगढ़, अजबगढ़, थानागाजी और बलदेवगढ़ में बोली जाने वाली बोली है। आपके इनमें से जो प्रतापगढ़, अजबगढ़, थानागाजी और बलदेवनगर कौन सी बोली बोली जाती है? आपके सामने ऑप्शन है कठेर मेवाती, भयाना मेवाती, आरेज मेवाती, नेहड़ा मेवाती। इसमें से आपका सही ऑप्शन होगा कठेर मेवाती, जो आपके प्रतापगढ़, अजबगढ़, थानागाजी और बलदेवगढ़ में बोली जाने वाली बोली है। दोस्तों ये जो मोस्ट इंपोर्टेंट ट्वेंटी क्वेश्चन थे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और नेक्स्ट में जल्दी आपका नया प्रैक्टिस सेट आपको कल मिल जाएगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा और चैनल के साथ जुड़ जाइए। मैं आपको हर एक कंपटीशन एग्जाम का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हर एक सब्जेक्ट वाइज आपको कराऊंगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।